हे गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब चैनल में और गाईज आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूँ कि अगर आपको इस्टाग्राम में कुछ इस तरीके से प्रॉबलम देखने को मिल रहा है यहाँ पे लिखा हुए रहता है इस तरीके से आपको इस्टाग्राम में प्रॉबलम देखने को मिलता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसको सॉलूशन बताने वाला हूँ तो गाईज आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंडर तक वाच किजिए और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक ने किया है तो इस वीडियो को लाइक कर लिजे और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजे तो गाई चलिए वीडियो स्टार्ट करते है तो दोस्तों आपको इस प्रॉबलम को फिक्स करने के लिए आपको सबसे पहले अपने फोर में इस्टाग्राम एप्लिकेशन को अपडेट कर लेना है तो इसके लिए आप जो प्लेश्टोर से इस्टाग्राम एप्लिकेशन को यहाँ पे अपडेट कर सकते हैं बहुत ही इजी तरीके से आपको सबसे पहले अप्डेट कर देना है जैसे ही आप Instagram अप्लिकेशन को अप्डेट करते हैं तो उसके बाद आपको सेटिंग में जाना है सेटिंग में आने के बाद दूस्तों आपको क्या करना है आपको कुछ इस तरीके से ये जो simcard and mobile network के औप्शन दिखाए दे रहा है यहाँ पे आपको कलिक करना है कλिक करने के बाद आपको अपना sim select करना है sim select करने के बाद आपको access point name का औप्शन मिलता है तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है इस बाद आपको सबसे नीचे में एक option दो जाएगा recent का यहां पर आप देख सकते हैं सबसे निचे में option दिखाई दे रहा है तो उसको आपको click करके recent कर देना है recent जैसे ही करेंगे तो आपके phone में network जो है वो सही हो जाएगा तो इस तरीके से आप जो इस problem को fix कर सकते हैं दोस्तों यह जो है network का problem भी हो सकता है तो आप जो है अपने phone को सही network में use किजिए तो यह जो problem है वो अब आपको देखने को नहीं मिलेगी तो इस तरीके से आप जो है इस problem को fix कर सकते हैं तो guys अगर यह video आपको अच्छा लगा हो तो like कर दिजे और channel को अभी तक आपने subscribe ने किया है तो हमारे channel को subscribe